लोग सबाच चुनाओं से पहले बीजेपी के लिए अच्छी खबर आ रही है मद्य प्रदेश में बीजेपी एक बाफीर बड़ा बहुमत हासिल करती दिख रही है वही राजस्थान में भी बीजेपी पांच साल बाद फिर सत्ना में वापस करती नजर आ रही है चैजिसगार में भी बीजेपी का पिछले चुनाओं के मुकाबले इस बाद बहतर प्रदेशन देख रहा है अब तक कि रुजहान देखें तो मद्य प्रदेश और राजस्थान में भी बीजेपी सरकार बनने जा रही है इन तीनों ही राज्यों में बीजेपी के इस प्रदेशन से एक बाद फिर ब्रैंड मोधी चमका है तीनों ही राज्यों में बीजेपी ने चुनाव के लिए टिक्टे तो कई महीने पहले ही काड़ दी ती लेकिन मुख्य मंत्री का चहरा किसी भी राज्य में घोशित नहीं किया गया था जबकि 2018 में बीजेपी ने मध्य प्रदेश में शिवराज सिंग चोहान, राजिस्थान में वसंदरा राजे और 36 गड़ में रमन सिंग को सीम उमिदवार घोशित कर दिया था नतीजा ये हुआ था कि तीनों ही राज्यों में बीजेपी हार गए थी लेकिन इस बार बीजेपी ने एसान नहीं किया बीजेपी ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के चेहरे पर ही चुनाव लड़ा और उसका बड़ा असर भी दिख रहा है हिंदी पट्टी के इन तीनों राज्यों में प्रधान मंत्री ने ताबर तोड रहा लिया और रोड़ शो किये बीजेपी के चुनावी नारे भी पिये मोधी के एर्देगेड ही रहे मध्यप्रदेश में MP के मन में मोधी है और राजस्थान में मोधी साथे अपनो राजस्थान का नारत दिया गया लेकिन मध्यप्रदेश, राजस्थान और चंतीजगर के अब तक के रुझान बताते हैं कि ब्रैंड मोधी फिर चमका है